और इस वक्त बड़ी खबर आ रही है, नए संसद भवन पर प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने ट्वीट किया है। नया संसद को देश का गौरव उन्होंने बताया। अपनी आवाज के साथ वीडियो शेयर करने की अपील प्रधानमंत्री की तरफ से की गई है कि आप इस वीडियो को अपनी आवाज के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, ट्वीट करें। नए संसद भवन पर अपना विचार जरूर बताएं, ये बताने की अपील भी प्रधानमंत्री की तरफ से की गई है। पीएम कुछ लोगों के मैसेज को रिट्वीट करेंगे। Hashtag my parliament my pride लिखना न भूलें। तो नए संसद भवन की तस्वीर सामने आ चुकी है और अब उस वीडियो को भी प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने अपील की है कि ज्यादा से ज्यादा लोग इसे देखें, अपनी आवाज दें और इस पर अपनी राय लिखते हुए इसे my parliament hashtag my pride लिखकर ट्वीट करें। तो ये वो तस्वीर है जो गौरव का एहसास कराती है। ये है हमारी स्वदेशी पार्लियामेंट की वो तस्वीर, संसद भवन जो नई बनकर तैयार हुई है सौ साल बाद अपना स्वदेशी संसद भवन जिसकी तस्वीर आप इस वक्त देख रहे हैं। अट्ठाईस मई को प्रधानमंत्री नरेंद्र modi के द्वारा इसे उद्घाटन किया जाएगा। और ऐसे में लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के अध्यक्ष और लोकसभा सांसद चिराग पासवान ने प्रधानमंत्री नरेंद्र modi को पत्र लिखकर नए संसद भवन का उद्घाटन करने पर बधाई दी है। चिराग पासवान ने नई संसद के उद्घाटन को लेकर pm modi का समर्थन किया। साथ ही चिराग पासवान ने विपक्षी दलों के बहिष्कार की निंदा करते हुए उन्हें नसीहत भी दी है।
अब इसमें नेगेटिविटी डाल के सिर्फ विरोध करना है के लिए विरोध किया जाए और उसके लिए आपकी कौन उद्घाटन कर रहा है, नहीं करना है, मुझे लगता है इसके बेहतर और खूबसूरत पक्षों को देखना चाहिए। At least this is happening और इसीलिए मैं और मेरी पार्टी लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास पूर्णतः इसका स्वागत करती है। आज मैंने समर्थन में भी मैंने आदरणीय प्रधानमंत्री जी को पत्र लिखा है और मैं अपनी तरफ से, अपनी पार्टी लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास की तरफ से इस नए संसद भवन के उद्घाटन के लिए प्रधानमंत्री जी और केंद्र सरकार को बधाई और शुभकामनाएं देता हूं। मैं अपेक्षा मैं तमाम विपक्षी दलों से भी करता हूं कि सिर्फ नकारात्मक राजनीति या किसी का आपको विरोध करना है के लिए आप अपने अपने आप तर्क रखें, उससे बेहतर होगा कि उसकी पॉजिटिव साइड को देखा जाए और जो चीज़ हो रही है लोकतंत्र को मजबूत करने के लिए और लोकतंत्र की खूबसूरती को बढ़ाने के लिए, उसमें मुझे लगता है हर किसी को मिलकर अपना योगदान देना चाहिए।
तो इस बुलेटिन में बस इतना ही, लेकिन News18 बिहार झारखंड पर खबरों का सिलसिला लगातार जारी है।